75 प्लस आपको SEO टूल मिलेंगे। अगर आप E-mail marketing करते हैं, ई कॉमर्स करते हैं, अमेज़न का कोई बिजनेस कर रहे हैं या फिर डिजाइनर से रिलेटेड और बहुत ऐसे टूल मिलेंगे जो आप बिल्कुल फ्री में यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ऑल के ऊपर सिलेक्ट है। अगर आपकी ई कॉमर्स की कोई वेबसाइट है या अमेज़न से रिलेटेड काम कर रहे हैं तो friends product listing, review, content writer, one line description, ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। content writer के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप हिंदी में भी कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं। आप देखेंगे बहुत सारी लैंग्वेज मिलेगी। यहाँ पे थोड़ा सा अपना कंटेंट लिखेंगे और उसके बाद जनरेट के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। मैं सिर्फ आपको टूल्स का रिव्यू दे रहा हूँ जिससे आपको आइडिया मिल जाए। प्रोडक्ट एंड ब्रांड, अगर आपका कोई ब्रांड है, प्रोडक्ट है, तो उससे रिलेटेड भी आपको यहाँ पे बहुत कुछ मिलने वाला है। पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है अगर आपका YouTube का चैनल है और उसकी वीडियो की डिस्क्रिप्शन, टैग, टाइटल आपने लिखने हैं तो उसके लिए आपको कुछ ना कुछ सर्च करना पड़ता है और डिस्क्रिप्शन अगर आपकी अच्छी नहीं होगी तो फ्रेंड्स उससे भी आपके वीडियोस के व्यूज़ पे इफेक्ट पड़ता है। ये बीच वाले टूल्स तो दिखाऊंगा पर लास्ट में आपको वीडियो पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे अपनी YouTube video की डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, वीडियो के टैग्स आपको मिल जाएंगे, प्लस वीडियो का टाइटल भी मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन भी बहुत लंबी नहीं है, आपको यहाँ पे अपने वीडियो का टाइटल लिखना है। जैसे मैंने लिखा free SEO tools और उसके बाद मैंने जनरेट के ऊपर क्लिक कर दिया और आप देखेंगे सिंपल सी डिस्क्रिप्शन इसने मुझे दे दी। अब यहाँ से मैं इसको कॉपी करूंगा और अपने वीडियो में जाके पेस्ट कर दूंगा। यहाँ से बैक करके वापस हम अपने टूल्स में आते हैं। सोशल मीडिया में आप देखेंगे फ्रेंड्स आपको इंस्टाग्राम से रिलेटेड हैशटैग और वीडियो का तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। लिंक्डइन से रिलेटेड भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। अगर आप ऐड क्रिएट करते हैं फेसबुक में, गूगल एड्स, लिंक्डइन एड्स या प्रोडक्ट प्रमोशनल हेडलाइन करेंगे तो फ्रेंड्स इसकी भी हेल्प आपको मिल जाएगी। मोस्टली लोग अपने वेबसाइट को या फिर यूट्यूब चैनल को ग्रो करने के लिए गूगल एड्स का यूज़ करते हैं और अब तो फेसबुक एड्स का भी यूज़ करते हैं। किस तरह से उसकी डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए, पूरा किस तरह से लिखा जाएगा, ये टूल आपकी उसमें भी हेल्प करेगा। नेक्स्ट ऑप्शन है वेबसाइट कॉपी। लैंडिंग पेज से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ से आपको सॉल्यूशन मिलेगा। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है फ्रेंड्स, मैं सिर्फ आपको एक रिव्यू दे रहा हूँ जिससे आपको हेल्प मिल जाए। वेबसाइट के meta keywords, title, sub heading, description, सारी डिटेल्स आपको यहाँ से मिल जाएगी। और ब्लॉगिंग कर रहे हैं तो फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हैं ब्लॉग का टाइटल, इंट्रोडक्शन, आउटलाइन, मतलब स्टार्टिंग से लेके कंक्लूजन तक आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। बिफोर आफ्टर, content writer, बाकी और भी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एसईओ से रिलेटेड आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। अभी इसके अंदर एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, मीम्स के पेज आप सब जानते हैं, मीम्स कितनी जल्दी वायरल होती है ये भी आप जानते हैं। इंस्टाग्राम में बहुत सारे मीम्स के पेज है जिनके अंदर काफी अच्छे फॉलोअर्स हैं और उनकी अर्निंग भी बहुत अच्छी है। अब आप वो मीम्स भी क्रिएट कर सकते हैं। कैसे करेंगे बस एक मिनट के बाद बताऊंगा। उससे पहले अगर आप सेल्स और मार्केटिंग में हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक करके भी आपको आपके मतलब का कोई ना कोई टूल यहाँ से फ्री में ज़रूर मिलेगा। अब जो मैं मीम्स की बात कर रहा था वो है एआई डिज़ाइनर। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे मीम्स आपको मिल जाएंगे। कुछ टाइम पहले एक मूवी आई थी गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग, उससे रिलेटेड आप मीम यहाँ क्रिएट कर सकते हैं। अब जो यहाँ पे लिखा है फाइटिंग विद ब्रदर, अगर मैं वही चीज़ यहाँ पे टाइप करता हूँ, आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं, मैं जस्ट आपको एक एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ। और उसके बाद मैंने जनरेट के ऊपर क्लिक करा, आप यहाँ अपना कोई भी वर्ड लिख सकते हैं। यहाँ पे इसने मुझे दो ऑप्शन दे दी। अब मैं मी ब्रदर पेरेंट्स इसको सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पे लिखा है जनरेट क्रिएटिव्स, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्रिएट करने में कुछ एक्स्ट्रा सेकंड्स लेगा तो थोड़ा सा इंतजार करें और ऑटोमेटिक आपके मीम्स रेडी हो जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह का एक मीम रेडी हो चुका है, दिखने में बहुत फनी लग रहा है और ये बहुत जल्दी वायरल होते हैं। इसके बाद आपको ऊपर एक्सपोर्ट की एक ऑप्शन मिलेगी। इसके बाद यहाँ ऊपर आपको एक्सपोर्ट की ऑप्शन मिल रही है। जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे तो अपनी मीम को आप डाउनलोड कर सकते हैं या डायरेक्ट आप इसे पब्लिश कर सकते हैं, पर मैं रिकमेंड यही करूंगा आप इसे डाउनलोड करें। अगर आप E-mail marketing करते हैं तो भी फ्रेंड्स इसमें से काफ़ी टूल्स आपकी E-mail marketing के लिए है। यहाँ पर आप देखेंगे E-mail marketing को सिलेक्ट करने के बाद मेरे पास बहुत सारी ऑप्शंस आ गई जिससे मैं अपनी E-mail marketing को बहुत ही ईजिली कर सकता हूँ। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि इस वेबसाइट का नाम क्या है और इसके अंदर रजिस्टर कैसे करना है। आपने गूगल में जाना है, वहां पर लिखना है simplified डॉट सी ओ। आप ये जो लिंक देख रहे हैं इससे पहले आपको डॉट कॉम भी मिलेगा, पर आपने डॉट सी ओ के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। राइट साइड टॉप में आपको गेट स्टार्टेड फॉर फ्री का एक बटन मिल रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप गूगल से भी साइन अप कर सकते हैं, पर गूगल से साइन अप करने के लिए आपसे ये कुकीज डिलीट करने के लिए बोलेगा। अगर आपसे वो नहीं हो रही तो आप टेम्प मेल का यूज करके अपनी ईमेल आईडी को डाल के भी इसके अंदर रजिस्टर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने टेम्प मेल ओपन करा, यहाँ से ईमेल आईडी को मैंने कॉपी करा। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे पेस्ट करूंगा। कंपनी नेम में आप कुछ भी लिख सकते हैं और नीचे आपने पासवर्ड देना है। दोनों जगह सेम पासवर्ड देने के बाद आप साइन अप के ऊपर क्लिक करेंगे। आपकी ईमेल में एक वेरिफिकेशन लिंक जाएगा। यहाँ पे कुछ देर आपको वेट करनी है और आप देखेंगे आपको एक लिंक मिला है, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपने अकाउंट को आप वेरीफाई करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे मेरा अकाउंट वेरीफाई हो चुका है, मुझे ये साइन इन करने के लिए कह रहा है और फिर से मैं सेम यूजर नेम पासवर्ड डालूंगा। तो आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड कहीं सेव करके पहले से ही रखना है। अब वीडियो को यहाँ स्टॉप मत करना, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे कि इसके आगे नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है।
यहाँ पे कोई भी अपना कंपनी नेम देखिए, क्रिएट वर्कशॉप के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब आप देखेंगे आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिल रही है। हम बात कर रहे थे जनरेट कॉपी की, मतलब फर्स्ट वाली ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपको तीन और ऑप्शन मिल रही है। फर्स्ट वाली ऑप्शन डॉक्यूमेंट एडिटर की प्रीमियम है, इसको हम यूज बिल्कुल नहीं करेंगे। स्टार्ट विद अ टेम्पलेट जहां लिखा है एक्सप्लोर के ऊपर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद सेम वही इंटरफेस आ गया जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं।